हाई गाईज वेल्कम टो गृतिकाहस माम कीचे आज मैं आप लोगों के साथ कटल का अचार की रश्पी शेयर कर रही हो जो गड़ियों में बहुत ही अच्छी से बनती है और सबको पसंद भी आती है कटल का अचार तो कटल को आप देख सकते कि मैंने दो कर और इसे चील के ब पाणी दालके मैं इसे रखा ऊबाला है और बनाने के लिए आचार कटल का अचार का अचार बनाने के कटल का अचार अल्टाइम सबका फैबरेट होता है बहुत ही टेस्टी लगता है चावदाल के साथ और यह अचार की ज़ल्दी बन जाएगी और कटल के अचार में जो मसाले यूज करूंगी वह भी मैंने घर में बनाया है और इसका वीडियो मैंने आपके शाथ शेयर है तो यह राम यह अचाड का मसाला मैंने घर में त्यार किया है इसी मसाले से में कटल का आचार बना के त्यार करूंगी तो इसी चलिए उबलने देते हैं थोड़ी देल के लिए कम से कम दो मिनिट तक इसी उबलने देंगे अच्छे से कटल को मैंने बहुत ही अच्छे सुबा लिया गैस को आफ करती है तो चली इसे छान लेते हैं पहले क्योंकि इसके छानने के बादी से कम से कम चार से पास गट्टे तक दूप में रखता है ताकि इसका जो पाली है न अच्छे से दूप में सूख जाए तब यहां चार हमारा आचार कला तेस्टी बनेगा मैंने कटल को छान लिया है और कटल में दिखा दूं कि इतना बाला है मैंने इस तरस दवाने से पिल्कुल ही नहीं टूट रहे है तो समझ सकते हो ज्यादा नहीं उबलाला है इसे पिल्कुल इतना ही craint today तो कटल का आचार बनाने के लिर मैंने यह अजवाइन लिया है कास्मी लाल मेर्श ही है थोड़ासे से कलर अच्छा आता है अचार का खल्दी पाउडर है अजवाइन है आम चूट से बनाओंगी यह कठल का अचार में नमक टेस्ट के नसा और यह अचार का मसाला है जो मैंने घर में तियार किया है और मैंने इसका वीडियो भी आप लोगों के साथ सेयर किया है तो मैं लिंक डाल दूंगी अचार के मशाने का आप जरूर देख लीचेगा कि मैं मसाला अचार का कैसे त्यार करती हूं घर में तो इसी मसाले से मैं कठल का अचार त्यार करूंगी तो चलिए सबसे पहले से मैं दूप में डालती हूं चार से पांच घंडे के लिए ताकि इसका पानी है ना बहुत ही अच्छे से सूख जाए तो कटल को मैंने दूप में रख दिया है चार से पांच घंडे के लिए ताकि उसका सारा पानी है कटल का वह सूख जाए दूप में तो अब मसाला त्यार करत कठल का तो यह मैंने मसाला पॉड़ो जिसके बारे मैं आपको बताया था यह ले लेते हैं यह मंगरेला है अच वाइन हल्दी पहुटर थोड़ी से कास्मेरी लाल मेर्च जिसे कलर बहुत ही अच्छा हैगा आपके कटल का चार का अच्छा में इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मेक्स करते हैं आमचूर मैंने डाल के इसे अच्छे से मेक्स कर दिया है तो अपनी टेस्ट के नुसा इसमें नमक डालेंगे अच्छा में थोड़ा से नमक ज्यादा रहता तरह अच्छा लगता है तो इस पर इस चम्मच से मैंने वन एड़ाप दिया एक गाधा दिया है इसे भी अच्छे से मेक्स कर देते और अच्छा में डालने के लिए मैंने सरसोते ही गरम रखा है तो मसाले में कुछ थोड़ा से गरम तेली डालेंगे अच्छे से मेक्स कर देते हैं और यह कठल का आचार मैं बनादी हूँ मेरे सब्सक्राइबर है उनके पसंद का है उनको बहुत कठल का आचार उन्होंने कहीं बाहर में खाया था आप आप दोनोंगों ने बोला है बनाने के लिए तो ये रेसीपी मैं उनी के लिए तेयार कऱ कर दूं का जो बनाओं हूं मैं उनी के लिए बना ड़ी हूं वह भी पीना कच्छा मांद हूए मैं बना रही हूं बिल्कुल ही देख सकते हूं कि मसाला मेरा बहुत यहली हो तो लेके आते हैं कटल को मैंने बहुत ही अच्छे से पांच गंडे तक जूप में सुखाया है और इसका देख सकते कि अब सारा पानी खत्म हो चुका सुख लिए पानी अच्छे से तो इधर मशाला भी तैयार है तो चलिए इसको मैं कटल को डाल दे रही हूं कटल दावकड़ी से अच्छे से मेक्स कर देते हैं अचार को मैंने जो कटल और मसाले को बहुत यजे से मेक्स कर दिया तो मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर योज़ करूंगी आधी कटुरी से भी थोड़ा सा कम विनेगर है जिससे ना कटल बहुत ही अच्छे से गल जाएगा चाय आप दूप में रखो या ना रखो ऐसे तो भी दूप गर्मी बहुत है तो अगर दूप में डाल दोगे दो दिन में यह आपका कटल का अचार खाने को तेयार हो चाएगा प्राइसे तो कट्टल का अचार कच्छे आम के साथ बनता है कच्छे आम और कट्टल के साथ बनता है इसका भी वीडियो मैं आपके साथ ज़रु सेर करूंगे जब मैं अचार बनाऊंगी कट्टल और आम का तो ये कट्टल का अचार मैं अपने सब्सक्राइबर के लिए बना तो चलिए इसे एक ड्राइब कंटेनर लियू मैंने लियू इसमें डाल दे रही हूं और इसे एक से दो दिन तक दूख में डाल देंगे तो लिचे मैंने कटल काचार बढाकर त्यार कर लिया और इसे एक डब्बे में मैंने डाल दिया गाइस कितना अच्छा लगड़ा देखने में एक बड़ आप अचार का मसाला घर में बना लीचें और वस मसाले से आप तरह तरह काचार बनाया है आप से वीडियो भी शैर करेंगा गाईस तो इसी तरह से मुझे सपोर्ट करते रहें मेरे वीडियो को लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राइब करते रहें तो फिर मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई बाई करते रहें चालाओ करते रहें